अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आप सबको यूट्यूब चैनल English Literature पे वेलकम कहती हूँ। आज हम एक राइटर की लाइफ हिस्ट्री को डिस्कस करने वाले हैं और उनको एज अ नॉवलिस्ट पर डिस्कस करेंगे। तो जो राइटर को हम डिस्कस करने जा रहे हैं उनका नाम है D H Lawrence. Full name David Herbert Lawrence. David Herbert Lawrence जो हैं वो 1885 में पैदा हुए और 1930 में इनकी डेथ हो गई। ये इंग्लिश राइटर थे और पोइट भी थे। इन्होंने नॉवेल्स लिखे, short stories लिखी, poems लिखी, plays लिखे, essays लिखे, travel books लिखी और letters लिखे। ट्वेंटियथ सेंचुरी के बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट लिटरेरी फिगर माने जाते हैं D H Lawrence. इनके फादर फादर जो थे वो कोल माइनर थे। माइनर मीन्स कान कुन, कोयले की कान में काम करने वाला, और बहुत ज़्यादा प्लेजर लविंग थे। और इसकी मदर स्कूल टीचर थी। जो लॉरेंस की मदर थी वो एक स्कूल टीचर थी और फादर थे कोल माइनर। इसकी मदर को इसकी फादर की जो प्लेजर लविंग क्वालिटीज़ थी, ठीक है, और बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली लाइवली जो अपनी लाइफ लाइफ फुड गुजारे थे वो, ये सब कुछ बहुत अट्रैक्ट करता है, ठीक है। इन शॉर्ट जो लॉरेंस की मदर है उनको लॉरेंस के फादर की पर्सनालिटी बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट की और उन्होंने उनसे शादी कर ली। अच्छा, अब जब शादी की इन्होंने तो शादी के बाद इनको पता लगा कि जो लॉरेंस के फादर हैं वो तो कैसी लाइफ गुजारे थे, वो तो एक झूठी, एक फेक लाइफ गुजारे थे। एक्चुअल में वो इतना स्ट्रॉन्गली जो लाइफ है वो नहीं गुजारे, ठीक है, इतने अमीर नहीं जितना खुद को शो करवाते थे, वो तो पॉवर्टी की लाइफ गुजार रहे थे। और इसके बाद इनकी फैमिली में, यानी कि इनकी मदर और इनके फादर के अंदर बहुत सी लाइक आर्ग्यू होने लग पड़े आपस में, फाइट होने लग पड़ी आपस में। और फिर जो इनकी ये लाइफ थी मैरिड लाइफ, इसको लॉरेंस ने अपने नॉवल Sons and Lovers में डिस्कस किया है, जिसमें उसने Mister Morel and Mrs Morel का करेक्टर डिस्कस किया है। और उसने मिस्टर मोरल को अपने फादर से एक्चुअली भी कंपेयर किया है और मिसेस मोरल को कंपेयर किया है अपनी मदर से, ठीक है। तो ये ऑटोबायोग्राफिकल एलिमेंट्स आ जाएंगे हमारे पास। बहरहाल जो लॉरेंस के फादर थे वो हमेशा बाहर में कोई ना कोई प्लेयर वगैरह ढूंढते रहते थे और इसकी जो मदर थी वो बहुत डिटरमिन्ड थी और अपने बेटों का, अपने बच्चों का बहुत ख्याल रखती थी और हमेशा कॉन्शियस होती थी अपने बच्चों के अबाउट कि कहीं उसके बच्चे अपने फादर के फुट स्टेप पे ना चलने लग पड़े, अपने फादर को फॉलो ना करने लग पड़े। ये तो हो गया लॉरेंस के पेरेंटेज के बारे में। अब बात करते हैं इसके अर्ली करियर की। ये जब नॉटिंघमशायर में था ना, नॉटिंघमशायर हाई स्कूल के अंदर, तब इसको एक स्कॉलरशिप मिला था। और जब इसने स्कॉलरशिप लिया तो उसके बाद ये 15 एज तक नॉटिंघमशायर हाई स्कूल के अंदर ही रहा, वहाँ पे इसने एजुकेशन ली। फिर इसने एक जॉब के लिए स्कूल छोड़ दिया था और वो जॉब थी मैन्युफैक्चरर ऑफ सर्जिकल गुड्स। और कहाँ पे ली वो जॉब उसने? नॉटिंघमशायर के अंदर ही। लेकिन उस जॉब के दौरान ये बहुत बीमार रहता था और बीमारी की वजह से इसको अपनी जॉब छोड़नी पड़ी। और ये क्या बन गया उसके बाद, ये उसके बाद एक पपल टीचर बन गया था।
1904 में इसने किंग्स स्कॉलरशिप स्कॉलरशिप एग्जामिनेशन हासिल किया था और उसके बाद अपनी टीचर की क्वालिफिकेशन कंप्लीट करने के बाद ये क्रोयडन के अंदर स्कूल था, उसमें ये काम करने लग पड़ा। फिर 1909 में ये एक प्रोफेशनल राइटर बन गया। जब ये राइटर बना तो सबसे पहले इसने अपनी poems पब्लिश करवाई। उसके बाद इसका पहला वर्क जिसका नाम था the white peacock, the white peacock publish हुआ और इसकी पब्लिकेशन के बाद ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्क कंसीडर किया गया क्योंकि इसके अंदर इसने कंट्री साइड को डिस्कस किया था और कंट्री साइड को इसने बहुत ही पार्टिकुलर वे में डिस्कस किया था। जो The White Peacock है इसकी पब्लिकेशन डेट 1911 है। अब 1911 में ये पब्लिश हुआ। इसकी पब्लिकेशन से पहले इसकी प्री पब्लिकेशन हुई थी। प्री पब्लिकेशन में क्या होता है, एक कॉपी, ठीक है, तो इसकी ओरिजिनली पब्लिश होने से पहले इसकी एक कॉपी पब्लिश हुई थी। वो जो कॉपी थी ना इस नॉवल की, वो लॉरेंस की मदर ने पढ़ी थी अपनी डेथ से पहले। लॉरेंस की मदर को क्या था, कैंसर था और 1911 के अंदर जो लॉरेंस की मदर थी उसकी डेथ हो गई थी और लॉरेंस की मदर के बाद ये वर्क ओरिजिनली पब्लिश हुआ था इन 1911। और जो ये वर्क है ये लिरिकल नोट की फॉर्म में लिखा गया। इसके बाद इसका सेकंड वर्क है द The Trespasser, जो कि 1912 में पब्लिश होता है और ये एक मेलोड्रामेटिक फॉर्म में लिखा गया है ड्रामा, सॉरी नोवेल। अच्छा, 1912 में आ गया The Trespasser और 1912 में एक और बड़ा मज़े का इवेंट हुआ इसकी लाइफ के अंदर, और वो इवेंट क्या था, 1912 में लॉरेंस जो है नॉटिंघमशायर यूनिवर्सिटी कॉलेज में गया था अपने प्रोफेसर अर्नेस्ट से कोई ना कोई एडवाइस लेने के लिए। जब वो वहाँ पे एडवाइस लेने के लिए गया तो इसकी मुलाकात प्रोफेसर की वाइफ फरीडा से हुई और इसको फरीडा से प्यार हो गया। और फिर कुछ ही हफ्ते के बाद फरीडा अपने हस्बैंड को और अपने बच्चों को छोड़कर D H Lawrence के साथ भाग गई और ये लॉरेंस से पाँच साल बड़ी थी। और ये एक ऑटोबायोग्राफिकल एलिमेंट हम लोग इसके नॉवल Sons and Lovers के अंदर देखेंगे, ठीक है। Sons and Lovers जब दिखता है ये तो उसके अंदर क्लैरा नाम का करेक्टर है हमारे पास, फीमेल करेक्टर। तो उसके अंदर जो हमारा प्रोटैगोनिस्ट पॉल है, पॉल क्लैरा के साथ इन रिलेशन में आ जाता है, जबकि क्लैरा एक मैरिड वुमन है और पॉल से बड़ी है। खैर, जब ये फ्रीडा के साथ भागकर जर्मनी में आ गया तो उसके बाद इनकी लाइफ जो थी ना वो डिस्टर्ब रिलेशन ही रहा था, वेल सेटल्ड और वेल इस्टेब्लिश्ड रिलेशन नहीं रहा था इनका। इसीलिए जो लॉरेंस है जब भी नॉवेल्स लिखते हैं तो जब भी वो लव की बात करते हैं तो उनके लव के अंदर कोई ना कोई टेंशन का एलिमेंट ज़रूर हम लोगों को नज़र आता है। और साथ ही साथ जब ये लव की बात करते हैं तो हमें साथ ही साथ अट्रैक्शन और रिपल्शन सेम टाइम पर नज़र आती हैं। Attraction and repulsion go closely together in his works. और अकॉर्डिंग टू लॉरेंस जो रिलेशनशिप है between man and woman is a long battle, ठीक है, एक लंबी जंग है।
और लॉरेंस ने जो relationship between a man and woman के बारे में वर्ड्स कहे, वो ये कहा कि it is a form of conflict, not a natural expression of harmony. फिर 1913 की बात है। 1913 में Sons and Lovers, Lawrence का नेक्स्ट नॉवल पब्लिश्ड हुआ। अब जो Sons and Lovers है ये इसके ऑटोबायोग्राफिकल एलिमेंट्स के ऊपर बेस करता है। इस नॉवल के अंदर करेक्टर है एक पॉल मॉरल का, और जो ये पॉल मॉरल है एक्चुअली में लॉरेंस का खुद का करेक्टर रिफ्लेक्ट कर रहा है। और इस नॉवल के अंदर पॉल मॉरल के बचपन से लेकर इसकी यूथ की लाइफ तक जितना भी एक्सपीरियंस फेस किया लॉरेंस ने, वो दिखाया गया है इस करेक्टर के थ्रू। सब के सब करेक्टर्स जो नॉवल में आते हैं सिवाय क्लैरा के, सब ने वही रोल अदा किया है जो कि जो लॉरेंस है उसकी रियल लाइफ के अंदर जो रियल करेक्टर्स ने अदा किया था। क्लैरा का रोल भी इम्पोर्टेंट है, लेकिन इतना इम्पोर्टेंट नहीं जितना कि बाकी करेक्टर्स का, क्योंकि बाकी करेक्टर्स सब के सब वही ट्रेट्स शो कर रहे हैं जो कि रियलिस्टिक लाइफ के अंदर रियलिस्टिक करेक्टर्स ने शो किया था। क्लैरा का जो यहाँ पे करेक्टर दिखाया गया है वो स्लाइटली चेंज होगा फरीडा से। फरीडा जो है वो लॉरेंस की वाइफ। जब लॉरेंस क्रोयडन में था ना, तो वहाँ पे एक लड़की थी जेसी चैम्बर। जेसी चैम्बर जो थी ना, उसने बड़ा इंस्पायर किया लॉरेंस को कि तुम लिखो कुछ, ठीक है, तुम राइटिंग की तरफ आओ। और लॉरेंस उसको बहुत ज़्यादा पसंद भी करता था। और नॉवल के अंदर हमारे पास एक करैक्टर आएगा मीरियम का। जो मीरियम का करैक्टर है ना, वो ऑटोबायोग्राफिकल करैक्टर है जेसी चैम्बर का। और ये जो नॉवल इसने Sons and Lovers लिखा है, जिसको उसने 1913 में पब्लिश करवाया आफ्टर द मैरिड, ठीक है, अपनी शादी के बाद, अपनी मैरिज के बाद, तो इसने इसके अंदर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट थीम डिस्कस किया जो कि इसके बाकी नॉवेल्स में भी हम लोग को नज़र आएगा। और वो थीम है the difficulty which men and women have in establishing a completely satisfactory relationship. अब ये तो बात हो रही थी हमारी 1913 की। 1914 में क्या हुआ? इन जुलाई 1914 वॉर स्टार्ट हो गई थी और लॉरेंस जो थे उसने पार्टिसिपेट किया हुआ था वॉर के अंदर। जब वो वॉर के अंदर पार्टिसिपेट किया था इसने, तो ये इसकी तबीयत ख़राब हो गई थी। जब इसकी तबीयत ख़राब हुई तो इसको रिजेक्ट कर दिया गया वहाँ से। Lawrence was rejected for combatant duties on the score of ill health. और फिर इसी ड्यूरेशन में 1915 में इसने एक नॉवल पब्लिश करवाया जिसका नाम था द रेनबो। द रेनबो जो था ये सेंसुअल इमेजेस कंटेन करता था और इसी बेस पे ये नॉवल बैन कर दिया गया। अब नॉवल बैन हो गया तो 1916 का टाइम पीरियड चल रहा था। ये अपनी वाइफ के साथ कॉर्निश कोस्ट में चला गया ताकि कॉटेज में रहे और वहाँ पे अपनी क्रिएटिव लाइफ के ऊपर काम कर सके, अपनी क्रिएटिव क्रिएटिव राइटिंग के ऊपर काम कर सके। लेकिन ये क्या हुआ वहाँ पे इसके साथ ट्रेजेडी ये हुई कि इसकी वाइफ जर्मन थी और जो वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हुई थी 1914 में वो जर्मन के अगेंस्ट स्टार्ट हुई थी और इसको और इसकी वाइफ को जर्मन समझने की बेस पे इनको इंग्लैंड से एक्सपेल कर दिया गया था। इस ड्यूरेशन पे जो लॉरेंस था वो मेंटल इलनेस का शिकार हो गया।
और ऐसा लगता था कि मेंटल मेंटल इलनेस जो है वो इसको डिस्ट्रॉय करके रख देगी। इसी बेस पे इसने लिखना छोड़ दिया और ये विश करता था कि सुसाइड कर ले और इसकी डेथ हो जाए। एनी how, जैसे तैसे करके वॉर एंड हुई और वॉर के एंड होने के बाद लॉरेंस ने अपने कॉन्फिडेंस को रिस्टोर किया और इसका रिलीजन से बिलीफ उठने लग पड़ा। इसके ओपिनियन में Christianity was no longer a living religion और इसने बहुत सी कंट्रीज़ में जर्नी करना, ट्रैवलिंग करना शुरू कर दी, जिसमें Italy, Sicily, Australia, USA, Mexico, ये सब कुछ आ जाते हैं। और 1928 में वापस ये इटली में आ जाता है। और जब ये गया था मैक्सिको में तो इसको वहाँ पे डायग्नोज हुआ था कि इसको ट्यूबरक्लोसिस हो गया। लेकिन जब ये इटली में वापस आया 1928 में तो इसका जो ट्यूबरक्लोसिस था वो और ज़्यादा सीवियर बन जाता है, वर्स हो जाता है इसके लिए। और 1930 में लॉरेंस की डेथ हो जाती है इसी डिजीज़ की बेस्ड पे फ्रेंच मेडिटेरियन कोस्ट पर। और इन ईयर्स में अपनी डेथ से पहले ये प्लेस टू प्लेस गया रेफ्यूजी के लिए, क्योंकि ये निजात चाहता था इंडस्ट्रियल सिविलाइजेशन से, जिसको इसको बेसिकली इंडस्ट्रियल सिविलाइजेशन से बहुत ज़्यादा नफरत थी, इसीलिए ये इंडस्ट्रियल सिविलाइजेशन से दूर होना चाहता था और साथ ही साथ ये अपनी खुद की प्रॉब्लम से भी दूर होना चाहता था। अपनी लाइफ के लास्ट टेन ईयर्स में लॉरेंस ने जो नॉवेल्स पब्लिश करवाया, जो वर्क्स पब्लिश करवाया, उसमें वुमेन इन लव, कैंगरू, ठीक है, ये नॉवल आ जाते हैं। कैंगरू जो है ऐसा नॉवल है जिसके अंदर ऑस्ट्रेलियन बैकग्राउंड दिखाया गया है। फिर द प्लम्ड सरपेंट जिसके अंदर मैक्सिकन सेटिंग दिखाई गई है। फिर उसके बाद and ladies Chatterley sorry Lady Chatterley's Lover. Novels के अलावा इसने पोइट्री भी लिखी जिसमें इसने बर्ड्स के बारे में, एनिमल्स के बारे में, रेप्टाइल्स के बारे में, ट्रीज़ के बारे में बात की है। ये बहुत प्रोलिफिक और वर्सटाइल राइटर था। इसने travel books भी लिखी हैं with the vivid descriptions of the countries he had visited. इसके अलावा इसने short stories, essays, plays, translations और हिस्टोरिकल वर्क भी लिखा, लिटरेरी स्टडीज़ भी लिखी। जो मेन थीम है इसकी राइटिंग के वो है bondage, relationship, love, sensuality and sensuousness, autobiographical elements, psychoanalytical elements, Marxism, feminism. Modern novelist के अंदर ये बहुत ही इंपॉर्टेंट नॉवलिस्ट है और इसके novels Sons and Lovers, The Rainbow, Women in Love ने इसको मोस्ट इन्फ्लुएंशियल इंग्लिश राइटर्स बनाया of the twentieth century. Modern novelist को दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट वन है द एंसेस्टर्स और सेकंड है द ट्रांजिशनलिस्ट। और जो D H D H Lawrence है ये ट्रांजिशनलिस्ट के अंदर आते हैं। और इनके अलावा जो राइटर ट्रांजिशनलिस्ट के अंदर आते हैं वो है James Joyce, Virginia Woolf, Aldous Huxley, समरसेट मॉघम। राइटिंग स्टाइल की बात करें हम लोग तो इनकी राइटिंग स्टाइल को बोल्ड स्टाइल कहा जाता है, क्योंकि ये ओपनली जितने भी वर्ड्स हैं, जितने भी सेंसुअलिटी के इमेजेस हैं, उनको ओपनली ही ये डिस्कस करते हैं। इनकी लैंग्वेज बेयर एंड ब्लीक है और ये फ्रैंक राइटर काउंट होते हैं। इनको कंपेयर किया जाता है अहमद अली से और मिंटू से भी, क्योंकि D H Lawrence के, अहमद अली के और मिंटू के ऑलमोस्ट सेम थीम्स होते हैं राइटिंग के। करेक्टर्स की बात करें तो इनके करेक्टर्स सारे के सारे रियलिस्टिक होते हैं और उन करेक्टर्स के अंदर कोई ना कोई साइकोलॉजिकल एलिमेंट ज़रूर प्रेजेंट होते हैं। और इनका एक और इम्पॉर्टेंट थीम है, वो है एडिपस कॉम्प्लेक्स का, जो कि साइको एनालिटिकल के अंदर ही आ जाएगा। ये इस थीम को बहुत डिस्कस करते हैं, जो हमें Sons and Lovers के अंदर भी नज़र आएगा। तो यहाँ पे हमारा जो राइटर का ओवरऑल इंट्रोडक्शन था As a Novelist था, वो हुआ कंप्लीट। वीडियो पसंद आई तो ज़रूर लाइक करिएगा, कमेंट भी करिएगा, चैनल जो वीडियो है उसको दोस्तों के साथ शेयर भी करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। Thank you so much. दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।